फासले भर चला था गलत राह शौक पे, मंजिल ता उम्र मुझे तलाशती रही। अब्दुल हमीद अहमद का ये शेर आज उन बच्चों पे सटीक बैठता है जो घर छोड़ के इन एहसास होता है कि वो इस भीड़ में किस कदर अकेले हैं। लेकिन इन बच्चों को सुरक्षित परिजनों को चाइल्ड लाइन सुपुर्द करा रहा है। इस वक्त हम हम मौजूद हैं चाइल्ड लाइन वेलफेयर एसोसिएशन की अध्यक्ष डॉक्टर संगीता सिंह जी के साथ। उनसे बातचीत करते हैं कि वो किस तरीके से चाइल्ड लाइन बिछड़े ला, लापता बच्चों की तलाश करती है और बिछड़े बच्चों को उनके माँ बाप से मिलवाती है। मैम, किस तरीके से चाइल्ड लाइन ये काम कर रही है अब तक?
नमस्कार। चाइल्ड लाइन, देखिए चाइल्ड लाइन एक टोल फ्री नंबर है, 1098 एक नंबर होता है और ये भारत सरकार का है, महिला एवं बाल कल्याण मंत्रालय इसे चलाता है और हर शहर में कोई डिफरेंट अलग जो भी शहर की एनजीओ है वो चलाती है। तो इस शहर में लखनऊ में हमारी एनजीओ हम इसको चला रही है। और बच्चों की अगर हम बात करते हैं तो देखिए बच्चों के साथ बच्चे क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, ये किसी का समझ पाना बहुत मुश्किल होता है। और कभी-कभी हमको बच्चे ऐसे भी मिलते हैं जो छोटी-छोटी बात पे घर से भाग जाते हैं, नाराज़ होके चले आते हैं, पिता ने मार दिया, माता ने हमको खाने बनाने को कह दिया, मेरा खाना बनाने का मन नहीं था, या स्कूल में डांट पड़ गई, नंबर अच्छे नहीं मिले, ऐसी छोटी-छोटी बातों पे भी मासूम बच्चे अपना घर छोड़ करके निकल आते हैं। और जब वो हमको मिलते हैं, और हमको कैसे मिलते हैं, हमको कई बार पुलिस के माध्यम से मिलते हैं और कई बार जो बहुत संवेदनशील लोग होते हैं, जनमानस होते हैं, उनके माध्यम से मिलते हैं। तो जब हमें ये बच्चे मिलते हैं, हम उन बच्चों को बाल कल्याण समिति जो कि हर ज़िले में होती है, ये एक Bench of megistrates हैं जिसमें 5 सदस्य रहते हैं, उनके सामने हम इन बच्चों को प्रस्तुत करते हैं और उन वो हमें ये आदेश करते हैं कि हम बच्चों को अगर बच्चे का घर मिल जाता है, अगर उसके घर ढूँढने की ज़रूरत पड़ती है, तो हम उसके घर को ढूंढते हैं, तलाशते हैं, उससे पूछते हैं। और जब हम उनके परिजनों से बात कर लेते हैं, तब तक के लिए बच्चे को उन्हीं के बाल कल्याण समिति के माध्यम से ही उन्हीं के आदेशानुसार शेल्टर होम में रखते हैं। और जिस दिन हमें बच्चे का घर मिल जाता है और उसके परिजन आ जाते हैं, तो बाल कल्याण समिति के आदेशानुसार ही उसे हम बच्चों को बच्चों को पेरेंट्स को हैंड ओवर कर देते हैं। तो ये पूरी प्रक्रिया होती है जिसमें चाइल्ड लाइन, पुलिस और बाल कल्याण समिति और शेल्टर होम्स जो आश्रय गृह होते हैं बच्चों के, ये सब मिल के ही बच्चों को सुरक्षित रखते हैं।
तो आपके चैनल के माध्यम से भी मैं यही कहूँगी कि कोई भी बच्चा किसी को कहीं भी दिखाई देता है, चाहे वो कैसे ऐसी स्थिति है अगर उसकी वो शोषित हो रहा है या उसके परिजन ही उसको शोषित कर रहे हैं। कभी कभी बच्चों को काम पे भेज दिया जाता है, छोटी उम्र के बच्चे हैं, चौदह साल के, तेरह साल के, बारह साल के, और उनको काम पे रखा दिया गया है, वहाँ उनका शोषण हो रहा है। कभी कभी रिश्तेदारों में भी हमारे सामने इस तरह के बहुत केसेस आए हैं जिसमें बच्चे, बच्चों का शोषण रिश्तेदारों के माध्यम से हुआ। तो ऐसे कोई भी बच्चा अगर आपको दिखता है तो वन ज़ीरो नाइन एट दस अट्ठानबे ये टोल फ्री नंबर है जिससे कि आप संपर्क कर सकते हैं और बच्चे को, बच्चों के लिए जैसी भी मदद चाहिए आप मांग सकते हैं।
मैम ये ये तो बात हो गई कि ना जो चाइल्ड लाइन की कार्यशैली किस तरीके से काम कर रही है। एक तरीके से बात ये, ये भी है जिस तरीके कई जो नाबालिग बच्चे हैं जिन्हें बाल श्रम से आज़ाद भी कराया गया और उसमें एक अभियान भी चलाया गया, लेकिन इसके बावजूद भी आज राजधानी की सड़कों पर तमाम बच्चे ऐसे भी हैं जो रेड लाइट सिग्नल गिरते ही तो वो गाड़ियों के सामने कपड़ा मारने लगते हैं। उस इसको लेके क्या अभी तक क्या रणनीति बनाई गई है?
देखिए ऐसा है कि जो हम बात करते हैं जो स्ट्रीट चिल्ड्रन की, जो भी बच्चे सड़कों पे हमें दिखाई देते हैं, चौराहों पे दिखाई देते हैं, इनमें से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो भिक्षावृत्ति कर रहे हैं और वो अपने परिवारों के साथ कर रहे हैं। रणनीति बनाने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है क्योंकि इसमें केवल बच्चे ही नहीं हैं, बच्चों के साथ उनके परिजन भी हैं। और जो अगर हम बात करते हैं किशोर न्याय अधिनियम की, तो किशोर न्याय अधिनियम कहता है कि अगर बच्चे पेरेंट्स के साथ हैं और पेरेंट्स बच्चों को मांग रहे हैं तो हमें बच्चों को देना ही पड़ता है। हम बच्चों को पेरेंट्स से छीन नहीं सकते अनलेस कि बच्चों के साथ कुछ बहुत बड़ा शोषण ना हो रहा हो। तो जैसे कई बार हम लोगों ने ऐसा किया है, मैं खुद भी जब बाल कल्याण समिति में थी तो हम लोगों ने आदेश दिया और हम कई बार ऐसे रेस्क्यू अभियान चला चुके हैं जिसमें हम बच्चों को सड़कों से उठाते हैं। और उस समय चाइल्ड लाइन डीसीपीयू के साथ मिलके, पुलिस के साथ मिल करके, एएचटीयू के साथ मिल करके ये अभियान चलाती है और बच्चों को रेस्क्यू करके लाती है। कुछ समय के लिए हम बच्चों को शेल्टर होम में रखते हैं, उनकी काउंसलिंग होती है, उनका मेडिकल होता है, सारी डॉक्टरी जांच आदि होती है और पेरेंट्स से अंडरटेकिंग ली जाती है कि अब ये बच्चों को भिक्षावृत्ति के लिए या बाल श्रम के लिए नहीं भेजेंगे। ये पूरी डिटेल अंडरटेकिंग होती है। यहाँ तक कि कई बार ऐसा हुआ है, हम लोगों ने जिन जिन जिलों, जिन जिन गाँव से बच्चे आए हैं उन गाँव के प्रधानों तक को भी बुलाया और उनसे भी अंडरटेकिंग ली। लेकिन जिस तरह की आप जान रहे हैं जनसंख्या है, जब हम पंद्रह बच्चों को हटाते हैं, कुछ ही समय में फिर तीस बच्चे आ जाते हैं। तो इसके लिए एक बहुत हमें प्रॉपर पॉलिसी बनाने की आवश्यकता है, जो कि अभी हमारे पास नहीं है। साथ साथ जैसे बाल श्रमिक की बात की है, बाल श्रमिक के लिए एक जो श्रम विभाग है, उनके पास कई सारी ऐसी स्कीम्स हैं जो कि वो बच्चों से रिलेटेड हैं। और ख़ास तौर से ऐसे बच्चे जो एकल परि, जैसे उनका परिवार में एक कमाने खाने वाला है और वो बीमार है, वो बच्चे ही अब काम करेंगे। या फिर माता पिता हैं लेकिन वो कमाने की हालत में नहीं हैं तो भी बच्चे काम करेंगे। तो ऐसे बच्चों के लिए कई सारी स्कीम्स हैं, लेकिन वो स्कीम्स कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि वो उस बच, बच्चे तक पहुंच नहीं रही हैं, और अगर पहुंचती हैं तो उसका लाभ लेने में देर हो जाती है। और यही कारण है कि जिसके कारण बच्चे फिर घूम घूम के हमें फिर से सड़कों पे दिखाई देते हैं, होटलों पे काम करते हुए दिखाई देते हैं, घरों में काम करते दिखाई देते हैं। और मुझको लगता है कि जो हम पढ़े लिखे लोग हैं, कम से कम हम पढ़े लिखे लोग तो इस बात को समझें कि हम अपने घर में बच्चों को ना रख के उनसे काम ना कराएं, बजाय इसके कि बच्चे को हम काम कराएं, हम बच्चों को पढ़ाई के लिए प्रेरित करें और उनको स्कूल भिजवाएं। तो ये हम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो कुछ बाल श्रमिक कम हो सकेंगे। तो इस तरह से ये एक सम्मिलित जिम्मेदारी है, केवल सरकार इस जिम्मेदारी को नहीं निभा सकती। इसके लिए संस्थाएं, सरकार और खुद जो समाज के लोग हैं, पढ़े लिखे लोग और यहाँ तक कि जो कम पढ़े लिखे या अनपढ़ माँ बाप हैं जो अपने बच्चों को लगाते हैं कामों पे, उनको भी ये सोचना और समझाना है। तो इसके लिए सम्मिलित प्रयास की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है।
ये तो हुई मैम बच्चों के अधिकार की बात। एक एक और राज, राजधानी में लगातार ऐसी घटनाएँ आ रही हैं, सामने भी आ रही हैं और जिसमें नवजात बच्चों को उन्हें अलग कर दिया जाता है। ऐसे में चाइल्ड लाइन उनकी देखरेख किस तरीके से करती है?
देखिए, ये बहुत ही क्रूर मानसिकता मैं कहती हूँ कि अगर बच्चे को, जैसे आज भी बहुत संयोग की बात है कि आज भी एक बच्ची में बच्चा मिला है जो कि पॉलीथीन में फेंका गया। आप सोचिए इतनी तेज़ गर्मी पड़ रही है और बच्चे को पॉलीथीन में फेंका गया। आज वो बच्चा इस समय अवंती बाई हॉस्पिटल में अपनी सांसों अपनी सांसों के लिए लड़ रहा है। क्यों? क्योंकि उसको पन्नी में फेंका गया था। कितनी तेज़ गर्मी है। तो ये एक बहुत ही ख़राब मानसिकता है जो बच्चों को, नवजात बच्चों को फेंकने की बात है। जगह जगह चाइल्ड लाइन हो या फिर कितने भी आश्रय गृह हमारे लखनऊ भर में हैं, सब आश्रय गृहों में पालना बनाए हुए हैं। अगर किसी को बच्चे को फेंकना ही है, नहीं पालना पोसना है, तो उसको कम से कम सुरक्षित जगह तो रखें।
एक इंसानियत के नाते कम से कम उस बच्चे की बच्चे का इतना बुरा हाल ना हो जाए कि वो इतनी छोटी उम्र में अपने सांसों के लिए लड़ रहा है। और मान लीजिए ये बच्चा बच भी जाता है तो वो ताउम्र कमज़ोर रह जाता है। तो इस तरह के बहुत सारे बच्चे मिलते हैं और ख़ास तौर से लड़कियाँ मिलती हैं जिनको कि फेंक दिया जाता है। ऐसे में जब कोई भी बताता है, चाइल्ड लाइन के नंबर पे फ़ोन आता है वन ज़ीरो नाइन एट पे कि कोई इस तरह का बच्चा मिला है, तो सबसे पहला काम होता है कि हमारा वॉलंटियर वहाँ पहुँचते हैं, बच्चे को उठाते हैं और CWC को फ़ोन करके बताते हैं कि ये बच्चा यहाँ मिला है और उसको सबसे पहले अस्पताल ले जाया जाता है मेडिकल कराने के लिए, ये देखने के लिए कि बच्चे को कोई स्वास्थ्य आवश्यकता तो नहीं है, कोई चिकित्सीय आवश्यकता तो नहीं है। अगर ऐसा ज़्यादातर मामलों में ऐसा ही होता है, वो कमज़ोर बच्चा होता है या कुछ डिफॉर्मिटी होती है या कई कई बार वो बहुत ही जन्म उसका पहले हो जाता है, प्री मैच्योर बच्चा होता है, तो ऐसे समय पे उसको अस्पताल में रख के उसकी पहले केयर होती है, उसकी चिकित्सीय पूरी देखभाल होती है। उसके बाद फिर उसको CWC के समक्ष प्रस्तुत करके उसको फिर आश्रय गृह में रखा जाता है। और आश्रय गृह में एक पूरा प्रोसीजर होता है जिसके माध्यम से बच्चे को दत्तक ग्रहण में दिया जाता है। तो हमारे यहाँ लखनऊ में तीन ऐसे आश्रय गृह हैं जहाँ दत्तक ग्रहण इकाई हैं। तो इन तीनों ही आश्रय गृहों के माध्यम से बच्चों को फिर दत्तक ग्रहण में, एडॉप्शन में दिया जाता है। और ऐसे बच्चे जो भी स्वस्थ हो जाते हैं फिर वो उनको एक परिवार मिल जाता है और परिवार को एक बच्चा मिल जाता है।
मैम, आपने बात की एडॉप्शन की, तमाम ऐसे दंपति हैं जो संतान विहीन हैं और वो बच्चे की के लिए एडॉप्शन प्रक्रिया को, को, को फॉलो करते हैं, लेकिन उसमें एक लंबा समय लग जाता है। क्या है आखिर में ये प्रक्रिया क्या है और लोग इसको जानना भी चाहते हैं मैम?
देखिए, प्रक्रिया ये है, जैसे मैंने आपको बताया, ऐसे सारे बच्चे जो कि निराश्रित हैं या जो सरेंडर भी कर, कई कई बार माँ बाप भी सरेंडर कर देते हैं, ऐसे बच्चों को दत्तक ग्रहण में रखा जाता है। तो सबसे पहली तो ये बात होती है कि बच्चे को दो महीने के अंदर अंदर फ्री फॉर अडॉप्शन CWC घोषित करती है। फ्री फॉर अडॉप्शन होने के बाद उसको कारा, कारा एक वेबसाइट कारा की है। कारा का मतलब है central adoption resource authority, central adoption resource authority. CARA की वेबसाइट पे जिस माँ बाप, जो भी संतान विहीन माँ बाप है या जिसकी है संतान लेकिन वो एक और संतान भी चाहता है, तो ऐसे माँ बाप, ऐसे जो भी दम दंपत्ति हैं वो अपने आप को रजिस्टर करा सकते हैं कारा की वेबसाइट पे। और कारा की वेबसाइट पे रजिस्टर कराने के बाद वो एक प्रक्रिया में शामिल हो जाते हैं जो कि अडॉप्शन की प्रक्रिया है। और इसमें क्योंकि ज़्यादातर हमारे यहाँ जो दंपत्ति हैं वो चाहते हैं कि उनको नवजात शिशु मिले, इसलिए नवजात शिशुओं की लाइन में लगना मतलब काफ़ी लंबा होता है और उसमें ढाई साल लगभग लग जाते हैं उनको बच्चा मिलने में, क्योंकि उसमें ऑलरेडी बहुत सारे लोग लाइन में हैं, तो जिसको जिसकी जिसकी टर्न आती जाती है उसको बच्चे दिखाए जाते हैं। तीन बच्चे उनको उनकी इच्छा अनुसार जो भी उन्होंने फॉर्म भरा होता है कि उनको लड़का चाहिए कि लड़की चाहिए या गोरा काला कैसा भी जो उनके चॉइसेस होते हैं वो उस फॉर्म में भरे जाते हैं और फिर वो अपने ऑप्शंस देखते हैं और अपने ऑप्शंस को वो लॉक करते हैं। इसमें यहाँ पर मैं ये ज़रूर कहूँगी कि जो भी ऐसे दंपति हैं जिन्होंने कारा में अपने आप का अपना रजिस्ट्रेशन कराया है, वो अपने मैसेजेस जो उनके पास, चाहे वो ईमेल पे आ रहे हैं या फ़ोन पे आ रहे हैं, व्हाट्सएप या फिर मैसेजेस के माध्यम से, उस पर वो बहुत अपडेटेड रहें, देखते रहें लगातार, क्योंकि अगर उनका चांस छूट जाता है फिर वो लाइन में बहुत पीछे चले जाते हैं वापस। तो इसलिए अगर आप अपडेटेड रहेंगे तो आपकी जब टर्न आएगी आपको बच्चा दिखाया जाएगा और वो प्रोसेस फिर आपको जहाँ का बच्चा आपने, क्योंकि उसमें भी चॉइस पूछी जाती है कि नॉर्थ की तरफ का कि साउथ की तरफ का, तो उसके हिसाब से सारे इंस्ट्रक्शंस वो कारा के माध्यम से पेरेंट को मिलते हैं। और होम स्टडी होती है, होम स्टडी में सोशल वर्कर ये देखता है जाके कि जिस दंपत्ति ने बच्चे को लेना है उनके घर की क्या स्थिति है, वो बच्चों को अच्छे से रख पाएंगे कि नहीं रख पाएंगे, तमाम इस तरह की चीज़ें होती हैं जो देखी जाती हैं होम स्टडी में। और उसके बाद ये सारा प्रोसीजर होता है, उसके बाद कोर्ट का प्रोसीजर होता है जिसमें लीगली बच्चे को दे दिया जाता है, जो कि अभी जो नए अमेंडमेंट आया है उसमें ये जो प्रोसीजर है इसको थोड़ा सरल करने के लिए डीएम के हाथ में इसमें शक्ति दे दी गई है, डीएम के पास पावर आ गया है। तो इस तरह से फिर बच्चे का अडॉप्शन हो जाता है और बच्चा अपने परिवार के साथ रहता है। उसके बाद बच्चे का फॉलोअप भी करा जाता है, जिससे कि ये पता चलता रहे कि जिस बच्चे को अडॉप्शन में लिया है कहीं उसको बेचा तो नहीं गया या कहीं उसके साथ दुर्व्यवहार तो नहीं हो रहा। तो इस तरह की चीज़ें सब देखी जाती हैं और ये एक प्रोसीजर है जिसमें कि ट्रांसपेरेंसी रखी जाती है और इसीलिए उसको ऑनलाइन किया गया है।
मैम, एक आखिरी सवाल है कि नाबालिग बच्चों की पहचान हमेशा गोपनीय रखी जाती है, विभाग भी करता है। अभी हाल ही में एक घटना सामने आई, आई है कि जहां जयपुर की दो बच्चियां नाराज़गी से में राजधानी आ गई थी और यहाँ एक बाल श्रम करने लगी थी। तो इस पे क्या चाइल्ड लाइन क्या एक्शन लेगा पुलिस डिपार्टमेंट पे, और जो बाल श्रम करवा रहा था उन बच्चियों से उस पर क्या क्या कैसी कार्रवाई की जाएगी?
देखिए, चाइल्ड लाइन कोई पुलिस पे एक्शन नहीं ले सकता, लेकिन हाँ, ये हमारे भी संज्ञान में आया है और यहाँ तक कि हमने एक किसी मीडिया कवरेज में भी देखा है कि बच्चियों की फ़ोटो भी छापी है, नाम भी छापा है, जबकि किशोर न्याय अधिनियम की धारा पिछहत्तर ये कहती है कि बच्चे का जो नाम है और इस तरह के नाम और पहचान गोपनीय रखनी चाहिए, उसकी शक्ल भी नहीं छापनी चाहिए थी अखबारों में। और पुलिस ने भी किस उसमें ये गलती हुई है मुझे नहीं समझ में आ रहा। तो चाइल्ड लाइन ये बाल आयोग को लिख के दे रहा है कि इस तरह की जो गलती हुई है पुलिस से और अखबार से, मीडिया से, तो इसको थोड़ा सा वो स्वतः संज्ञान लें, सुओ मोटो उस पर कॉग्निजेंस ले करके बाल आयोग आगे कमिश्नर को लिखेगा, क्योंकि चाइल्ड लाइन कमिश्नर को नहीं लिख सकता है ना। हम तो केवल रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि क्योंकि हम चाइल्ड राइट एक्टिविस्ट हैं और बच्चों के अधिकारों के लिए काम कर रहे हैं और कुछ मुझको लगता है क्योंकि काफ़ी समय से पुलिस ढूंढ रही थी और पुलिस ने काफ़ी अच्छा काम किया कि इतनी टीम्स लगा करके उस बच्चियों को उनको ढूंढा, तो हमको लगता है शायद थोड़ा सा उत्साह में, ज़्यादा उत्साह में ये चीज़ें अखबार में आ गई और अखबार में जिस जिस भी अखबार ने छापा है उसने ये ध्यान नहीं दिया कि ये एक कानूनन ठीक नहीं है, क्योंकि बच्चों की पहचान किसी भी हालत में और ख़ास तौर से ऐसे बच्चे जो कि इस तरह से आ गए हैं, कोई बहुत छोटा बच्चा खो जाता है तो वो अपना पिता का नाम नहीं बता पा रहा है, तो child welfare committee से ले करके परमिशन बच्चे की अखबार में फ़ोटो छापी जाती है, जिससे कि बच्चा, बच्चे का परिवार बच्चे को देख के पहचान ले और आ जाए। तो अगर किसी बच्चे के हित में, उसके सर्वोत्तम हित में खबर छपे तो उसमें कोई बात नहीं है, लेकिन ऐसे समय पे जबकि बच्चा अपने घर से नाराज़ होकर के आया है, उसकी इतनी कहानियाँ भी बन गई और इतना सब कुछ हुआ और उसका नाम उजागर कर दिया, तो वो कहीं ना कहीं गलती हुई है, जिसके लिए हम बाल आयोग को, जो हमारे यहाँ बाल अधिकार संरक्षण आयोग है, वहाँ पर हम ये बात लिखेंगे।
जी हाँ, ये थी हमारे साथ डॉक्टर संगीता शर्मा, जिन्होंने बताया कि चाइल्ड लाइन की कार्यशैली को। कैमरामैन अनुराग के साथ Vinay Kumar Shukla, Daily Insider, Lucknow.
UP और देश दुनिया की तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए गूगल प्ले स्टोर से आज ही डाउनलोड करें हमारा तेजी से उभरता न्यूज ऐप Daily Insider.